हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग आप सभी को। एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Shikhar study point पर। दोस्तों, रोज़ सुबह आपको इसमें 20 क्वेश्चन जीके से संबंधित रहते हैं, बाकी उत्तराखंड और हिंदी की वीडियो ये दोस्तों दिन में आती है। दिन में तीन से पाँच बजे के बीच आपको कभी भी वीडियो आ जाती है। इसके लिए आप लोग तैयार भी रहते हैं और देखते भी हैं बहुत सारे लोग। तो दोस्तों तीन से पाँच के बीच में उत्तराखंड और हिंदी और मॉर्निंग में आपको जीके दिया जाता है, क्योंकि दोस्तों हिंदी और उत्तराखंड तो सबसे ज़्यादा ज़्यादा लोग यही पढ़ते हैं। तो जीके की भी दोस्तों इसमें भी स्कोर करना बहुत ज़रूरी हो जाता है वो मेरिट में आने के लिए। बाकी ये मतलब कि सही बात है कि आपको अगर उत्तराखंड के एग्ज़ाम निकालने हैं तो आपको उत्तराखंड जीके आनी चाहिए, उत्तराखंड सामान्य ज्ञान आना चाहिए, बाकी हिंदी आपको, हिंदी आपकी मजबूत होनी चाहिए। तो चालीस और बीस साठ, ये बिल्कुल सही है, ये सच है कि आप साठ में से अच्छा खासा स्कोर कर लेते हैं तब आपके मेरिट में बनने के चांस हो जाते हैं। तो अगर आप दोस्तों जीके में बिल्कुल ही कमज़ोर है तो बिल्कुल नहीं आ रहे, तो फिर यहाँ क्योंकि आप दोस्तों आसपास पहुँच जाएंगे, क्योंकि पचास साठ लाने वाले बहुत से मिल जाएंगे आपको, बाकी जो मेरिट में बनने वाले वो आपको बहुत कम मिलेंगे, उतने ही लोग जितने जितना कि वैकेंसी उतने लोग ही उसमें आ पाएंगे। तो इसलिए आपको साठ से बाकी जो ये चालीस बचता है, यहाँ रीजनिंग भी रहती है थोड़ा बहुत, और बाकी सब कुछ से करंट अफेयर, करंट कंप्यूटर, बाकी सब कुछ तो इसमें रहता ही है। तो चलिए दोस्तों आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन शुरू करते हैं। दोस्तों ये क्वेश्चन भी किसी न किसी एग्जाम में पूछे गए हैं, उत्तराखंड राज्य से संबंधित भी बहुत कुछ क्वेश्चन है इसमें, और कुछ जो सेंट्रल गवर्नमेंट के एग्जाम होते हैं उनमें पूछे गए हैं। तो उन्हीं क्वेश्चन को मैं आपके लिए हर रोज़ लेके आता हूँ। तो चलिए आज के चालीस बीस क्वेश्चन है। कौन सा अनुच्छेद आपको इसमें से बताना है कि कौन सा अनुच्छेद डॉक्टर अंबेडकर के अनुसार भारतीय संविधान की आत्मा है? अनुच्छेद उनतीस, चालीस, बत्तीस या फिर तीन सौ छप्पन। तो तीन सौ छप्पन में राष्ट्रपति शासन है, ये आपको पता है। अनुच्छेद चालीस में क्या है तो ग्राम पंचायतों के बारे में बताया गया है, ग्राम पंचायतों का गठन। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद बत्तीस को भीमराव अंबेडकर ने संविधान की आत्मा और हृदय इसको कहा है, अनुच्छेद बत्तीस को। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है कि पहली बार भारत में इस्लाम धर्म का प्रवेश हुआ। पहली बार भारत में इस्लाम धर्म का प्रवेश हुआ, मंगोल आक्रमण, अरब आक्रमण, तुर्क आक्रमण या फिर अंग्रेज आक्रमण। तो इसका सही उत्तर है अरब आक्रमण, option number B. Option number B हमारा बिल्कुल सही है। तो बढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई बार Ukpsc और यूके ट्रिपल एस सी के द्वारा भी पूछा गया है। बंधुआ मजदूर उन्मूलन अधिनियम, बंधुआ मजदूर उन्मूलन अधिनियम संसद ने कब पारित किया? संसद, संसद में दोस्तों तीन आ जाते हैं आपके, राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा। ये उत्तराखंड के एसआई के एग्जाम में भी आया था कि संसद के कितने अंग होते हैं, कौन कौन से, कौन सा एक इसमें से नहीं होता, इस तरह से कुछ क्वेश्चन बना था। तो ये है। बाकी आपको बताना है कि बंधुआ मजदूर उन्मूलन अधिनियम संसद ने कब पेश किया? उन्नीस सौ इकहत्तर, उन्नीस सौ अस्सी, उन्नीस सौ छिहत्तर या फिर उन्नीस सौ उनासी।
तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी। तो बहुत से लोगों का सही हो गया होगा। बंधुआ उन्मूलन, बंधुआ मजदूर उन्मूलन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर में पारित किया गया। तो इसी तरह से आपके एग्जाम में बनता है। बाकी परिभाषा इसकी कुछ भी आयोग के द्वारा दी जा सकती है। तो बाकी आप बिल्कुल याद रखिए कि उन्नीस सौ छिहत्तर में बंधुआ मजदूर उन्मूलन अधिनियम संसद ने पारित किया था। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, बौद्धों का रामायण बुद्ध चरित, बौद्धों की रामायण कहलाती है। तो बुद्ध बौद्धों की रामायण बुद्ध चरित की रचना किसने की? नागार्जुन, नागभट्ट, चरक या फिर अस्सु घोष। तो जो जो लोग ऑप्शन नंबर बी बता रहे हैं वो बिल्कुल सही है, Assu Ghosh. Option number D हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। तो बढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, गुलाम वंश की स्थापना की थी कुतुब ऐबक, मोहम्मद गोरी, आराम शाह, इल्तुतमिश। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों कुतुबुद्दीन ऐबक। कुतुबुद्दीन ऐबक ने की थी गुलाम वंश की स्थापना। इसे गुलामों का गुलाम भी कहा जाता है, गोरी का गुलाम भी था। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन दोस्तों ये भी एग्जाम में पूछा गया था, मतलब कि सभी पूछे गए किसी न किसी एग्जाम में, तो उत्तराखंड के भी कुछ पूछे गए। तो हुमायूं नामा के लेखक कौन है? आपको बताना कि हुमायूं नामा किसने लिखी है इनमें से, अकबर, अबुल फजल, अमीर खुसरो या फिर गुलबदन बेगम। तो अबुल फजल है नहीं, अमीर खुसरो ने भी नहीं लिखी है, तो गुलबदन बेगम ने लिखी है हुमायूं नामा। ये गुलबदन बेगम थी दोस्तों, ये इस जो हुमायूं है तो हुमायूं की ये बहन थी, तो गुलबदन बेगम ने लिखी है क्या? हुमायूं नामा। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है कि भारत के संविधान के अंतर्गत ग्राम पंचायतों का गठन एक मूल कर्तव्य है, निदेश सिद्धांत है, निर्देश सिद्धांत है, एक मूल अधिकार है, उक्त में से कोई नहीं। तो इसका ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन दोस्तों ये भी इंपॉर्टेंट है, पूछा गया था कई बार। निम्न अखबारों में से कौन सा मुख्यतः उदारवादियों, निम्न अखबारों में से कौन सा मुख्यतः उदारवादियों की नीतियों का प्रचारक था, यानी कि उदारवादी नीतियों का कौन सा इनमें से प्रचारक था वो आपको बताना है, वो भी अखबार। New India, Commonweal, Young India या फिर लीडर। तो जो जो लोग ऑप्शन नंबर डी बता रहे हैं लीडर, वो बिल्कुल सही है। उदारवादियों का प्रचारक था इन अखबारों में से, तो कौन सा? लीडर। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, संसद में कौन शामिल नहीं है? ये तो दोस्तों कई बार है, यूके एसीएफ के एग्जाम में भी पूछा गया था ये वाला प्रश्न, और एसआई के में भी, और भी कई जगह ये बनता ही है। तो संसद में कौन, या फिर संसद किन से मिलकर बनी है, या फिर संसद का कौन अंग नहीं है, तो कुछ भी किस तरह से बने प्रश्न आपको समझ जाना बस, और कुछ नहीं। तो लोकसभा है, राज्यसभा भी है, भारत के राष्ट्रपति भी उसमें है, तो भारत निर्वाचन आयुक्त संसद में सम्मिलित नहीं है, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
अगला क्वेश्चन दोस्तों नृत्य से भी पूछा गया था, तो ये तो बिल्कुल आसान है, आप मतलब कि जो आपको कुछ बदल बदल के भी दिए जाएंगे, तो ये भी पूछा गया था। तो मोहिनीअट्टम किस राज्य का नृत्य है? तमिलनाडु, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश या फिर केरल। तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी केरल का। भरतनाट्यम तमिलनाडु, ओडिसी उड़ीसा, आंध्र प्रदेश कुचिपुड़ी। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन दोस्तों अभी जो हाल ही में एग्जाम हुआ था उसमें पूछा गया था, विश्व के किस देश को लोकतंत्र का घर कहा जाता है? विश्व के किस देश को लोकतंत्र का घर कहा जाता है? आयोग ने जो उत्तर दिया था दोस्तों वो मैं आपको बताऊंगा, बाकी आपके मन में भारत भी आ सकता है, अमेरिका भी आ सकता है, ब्रिटेन भी, फिर स्विट्जरलैंड भी। तो आपके मन में ज़्यादा उत्तर आएगा भारत या फिर अमेरिका में से। तो बहुत से लोग जो आयोग ने उत्तर दिया था वो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही है। तो लोकतंत्र का घर कहा जाता है किसे? स्विट्जरलैंड को। स्विट्जरलैंड आपको बिल्कुल याद रखना है। बहुत सारे संगठन स्विट्जरलैंड जिनेवा में स्थित हैं, वो सब आपको याद होने चाहिए। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ये भी पूछा गया था इसी तरह से, पलासी का युद्ध <coughs> पलासी का युद्ध कब हुआ था? सत्रह सौ सत्तावन में, सत्रह सौ तैंतालीस में, सत्रह सौ चौवन में या फिर सत्रह सौ पिचासी में। तो पलासी का युद्ध कब हुआ था दोस्तों? ये हुआ था सत्रह सौ सत्तावन में। सत्रह सौ सत्तावन में, ये आपको याद रखना है। बक्सर का सत्रह सौ चौंसठ में। दोस्तों आप क्या बता सकते हैं कि पलासी के युद्ध के समय गढ़वाल में जो परमार वंश चल रहा था तो उस समय कौन उस समय गद्दी पर बैठा था? तो बाकी जब आज दिन में उत्तराखंड की वीडियो आएगी तो दोस्तों उसमें मैं आपको ज़रूर इस बारे में ज़रूर बताऊंगा। तब तक आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि पलासी के युद्ध के समय परमार वंश में मतलब कि गढ़वाल का शासक उस समय गढ़वाल में कौन था गद्दी पर, तो ये आपको बताना है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है कि नागार्जुन सागर बांध किस नदी पर बना है? चंबल, यमुना, कृष्णा या फिर कोसी। तो दोस्तों नागार्जुन ये हो जाएगा कौन सी नदी पर? कृष्णा नदी पर, कृष्णा नदी पर। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन दोस्तों ये भी इसी तरह से पूछा गया था, आप समझ सकते हैं कि इतना बस इतना लिख दिया, ग्रेनेडा अवस्थित है और चार महासागर आपके सामने दे दी। तो इस तरह से छोटे छोटे प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं। ग्रेनेडा अवस्थित है कैरेबियन सागर में, प्रशांत महासागर में, हिंद महासागर में या फिर भूमध्य सागर में। तो ये हो जाएगा कैरिबियन सागर में। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा बिल्कुल सही है, प्रशांत महासागर सबसे बड़ा है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। इसमें ज़्यादा दोस्तों कुछ एक्सप्लेन ज़्यादा रहता नहीं है, बाकी उत्तराखंड और हिंदी में मैं आपको सब कुछ डिटेल में बताता हूँ। ये आपके सिर्फ जीके प्रैक्टिस के लिए है, आपको इसमें खुद ही अपना आकलन करना होता है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। इसके बाद पांच क्वेश्चन और बचे। तो ये भी पूछा गया था, पहले तक पूछा जाता था, अब शायद पूछा जाए ना पूछा जाए। उत्तराखंड के एग्जाम में भी पूछा गया है, अब शायद पूछा जाए या ना पूछा जाए, इसकी कोई गारंटी नहीं। तो अंटार्कटिका में भारत का द्वितीय स्थायी स्टेशन कौन सा? दूसरा बताना है, पहला नहीं। चक्रा, श्वेता, मैत्री या फिर दक्षिण गंगोत्री। ये पहला था, यह तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, दूसरा हो जाएगा मैत्री। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
ये भी दोस्तों सीधे सीधे ही पूछा गया है कई बार, एसएससी में भी कई बार बन जाता है। अगर आप एसएससी जीडी या फिर सीएचएसएल या फिर और एग्जाम दे रहे जाएंगे सेंट्रल गवर्नमेंट के। उत्तराखंड में भी बना ही है कई बार। शांत घाटी अवस्थित है केरल, नागालैंड, कर्नाटक या फिर तमिलनाडु। शांत घाटी केरल में स्थित है, ये आपको बिल्कुल याद रखना है, ऑप्शन नंबर ए। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, वर्तमान में भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन है? ओम बिरला, प्रकाश जावड़ेकर, अजीत डोभाल और रमेश पोखरियाल निशंक। तो अभी दोस्तों ऑप्शन नंबर इसका सी बिल्कुल सही हो जाएगा। ओम बिरला भी, ओम बिरला भी चुनाव नहीं, चुनाव आयुक्त हैं और रमेश पोखरियाल अभी एचआरडी यानी उसका नाम अब शिक्षा मंत्रालय कर दिया गया, तो ऑप्शन नंबर सी। और हरिद्वार से लोकसभा सीट से, हरिद्वार लोकसभा सीट से रमेश पोखरियाल निशंक। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, कामाटा गारू की घटना किस वर्ष हुई? तो इस तरह से एग्जाम में बना था प्रश्न उत्तराखंड के भी। कामाटा गारू की घटना किस वर्ष हुई? उन्नीस सौ अठारह सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ चौदह, उन्नीस सौ सैंतालीस या फिर उन्नीस सौ चालीस। तो ऑप्शन नंबर बी, जबकि जिस समय की मतलब कि प्रथम विश्व युद्ध हुआ था उस समय की बात है, तो कामाटा गारू की घटना, उन्हें ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल सही है। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ये भी इसी तरह से पूछा गया था, विजय स्तंभ कहाँ स्थित है? उदयपुर, हम्पी, अहमदाबाद या फिर चित्तौड़गढ़। तो ऑप्शन नंबर डी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, चित्तौड़गढ़ में ही। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ये भी कई बार पूछा गया था, भारत की सर्वोच्च विधि है संसद, भारतीय राष्ट्रपति, संविधान या फिर इनमें से कोई नहीं। तो सबसे बड़ा दोस्तों संविधान है, संविधान है सबसे बड़ा, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। तो ये थे आज के क्वेश्चन, बाकी आपके कितने सही हुए कमेंट बॉक्स में बता हम ज़रूर बताइए। तो बहुत से लोगों के बीस में से बीस भी सही हो गए होंगे, कई के पंद्रह, सोलह, सत्रह, बारह, अठारह कितने भी सही होंगे तो आप बता सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। आज दिन में उत्तराखंड की वीडियो आएगी, तो आप इसके लिए तैयार रहिए।